Hare Krishna. आप सबका धन्यवाद आने के लिए। अगर नीचे बैठने में तकलीफ़ है तो ऊपर सोफेज हैं, चेयर्स हैं। हम्म? केवल थोड़ा मोबाइल बंद रखिएगा, कुछ ही समय की बात है, पृथ्वी इधर से उधर नहीं हो जाएगी। सही है ना कि इम्पोर्टेंट है मोबाइल? या I think उनको कंप्लीट कर लेने दीजिए बात, फिर हम लोग शुरू करते हैं। आप कंप्लीट कर लीजिए फिर, नो कोई problem, will wait, thank you. So बड़ा अच्छा लग रहा है यहाँ पर <clears throat> वापस भारत आकर। हम अभी कुछ समय पहले अफ्रीका में थे और उसके बाद मॉरिशस गए। पहली बार मॉरिशस गए थे। आप में से कोई मॉरिशस गए हैं? मॉरिशस गए। Thank you Mata ji. Silent कर सकते हैं उसको? कर दिए, thank you. सो एक बड़ी अच्छी बात देखी हमने मॉरिशस में। मॉरिशस में हर घर के बाहर हनुमान जी हैं, एक झंडा लगा हुआ है भगवा, और तुलसी देवी हर घर के बाहर। ऐसा कोई घर नहीं है, कोई हो सकता है कोई अन्य धर्म के लोग इधर बहुत कम, हर घर के बाहर ये देखा गया हनुमान जी, मतलब छोटा सा ऐसे मंदिर बनाते हैं, उसमें हनुमान जी हैं, साथ में तुलसी देवी हैं और एक झंडा लगा हुआ। तो हमें बड़ा आश्चर्य हुआ, देखो मॉरिशस में जहाँ लोग केवल एंजॉय करने आते हैं और वहाँ ऐसा कल्चर। तो वे बता रहे थे, क्योंकि वे लोग सब भारत से ही गए हैं। और उससे बड़ी बात, हम जब वापस आ रहे थे तो हम वापस आए एयरपोर्ट पर, हमने इमिग्रेशन ऑफिसर को अपना पासपोर्ट दिया स्टैंप करने के लिए, तो उसने हमको देखकर Hare Krishna कहा। हमने कहा Hare Krishna. तो फिर उसने पूछा आप किस लिए आए थे? हमने कहा राम कथा थी। और हमने कहा यहाँ के लोग तो इतने लोग राम कथा सुनने आए, हमें आश्चर्य लगा, इतने तो हमारे Greater Noida में नहीं आते सुनने के लिए। तो उसने कहा हम लोग तो भारत से ही आए हैं, तो हम तो वही कल्चर लेकर आए हैं। तो इतना अच्छा लगा जब उसने कहा कि हाँ अपने कल्चर को हम लोग छोड़ते नहीं हैं, हम तो भारत से आए हैं। तो हमें शर्म आ रही थी उसको ये कहने के लिए कि आप भारत वापस मत आना, क्योंकि आप आकर देखोगे लोग कल्चर छोड़ चुके हैं अपना। आप विदेश में रहकर कल्चर को इतना आपने पकड़ कर रखा है। तो हमने ये पूछा वहाँ पर कि ऐसा क्यों है कि हर घर के बाहर हनुमान जी और एक, तो उन्होंने बताया कि जिस समय भारत से लोग वहाँ गए पहली बार उस जगह पर स्थानांतरित हुए या उन्होंने शिफ्ट हुए, तो जो पहले पहले भारतीय आए थे वे लोग तुलसी, हनुमान जी और एक झंडा लेकर आए थे।
और आज तक उन्होंने उसको बनाए रखा है कि चाहे कुछ भी हो घर के बाहर होगा, आदमी अंदर कुछ भी कर रहा हो <laughs> लेकिन बाहर ये होगा। और हमने उस कल्चर को ये भी देखा कि जब हमने कथा शुरू की, I think ये पंखा बंद कर दीजिए, ये वाला आवाज़ कर रहा है, एसी चल रहा है, पंखे को बंद कर सकते। ओके, या शांति है थोड़ा। आप लोगों को चाहिए पंखा पीछे? एसी ठीक है ना? सो हमने देखा कि इतना अच्छा कल्चर। फिर हम उनसे वहाँ बात कर रहे थे तो हमने कहा आपका जो प्रेसिडेंट है और प्राइम मिनिस्टर वहाँ पर है मॉरिशस का, तो वो कौन है? उन्होंने कहा हिंदू है। तो हमने कहा इस बार हिंदू है? उन्होंने कहा इस बार नहीं, यहाँ कभी हिंदू के अलावा और कोई हुआ ही नहीं। यहाँ प्राइम मिनिस्टर एक बार बता रहे थे हुआ था, कोएलिशन गवर्नमेंट आई थी, उसमें बन गया था एक क्रिश्चियन, बाकी कभी भी हिंदू के अलावा कोई वहाँ प्राइम मिनिस्टर नहीं है। हमने कहा कितनी अच्छी बात है, बहुत सुंदर मंदिर है वहाँ। उन्होंने गवर्नमेंट ने एक बहुत अच्छा गंगा तालाब वहाँ पर डेवलप किया है। देखिए हम ये देख रहे थे कि लोगों की भावना कैसी है वहाँ पर, कि गंगा तालाब क्या है, तो हम गए देखने, बहुत सुंदर डेवलप किया है गंगा तालाब, सारा गवर्नमेंट ने डेवलप किया है। तो हमने पूछा क्या है ये गंगा तालाब, मतलब क्या है, गंगा जी नाम क्यों है? तो उन्होंने कहा कि बहुत पहले कोई भारत से गंगा जल लेकर आए थे और उन्होंने यहाँ पर डाला, तब से हम इसको गंगा मानते हैं। तो ये भावना इतनी सुंदर उन लोगों की है, उसको इतना अच्छा डेवलप किया है, हज़ारों टूरिस्ट डेली आते हैं वहाँ पर। उनको समझ नहीं आता, विदेशी टूरिस्ट आते हैं, वो देख के घूम के चले जाते हैं, लेकिन सब आते हैं। वहाँ मंदिर बना रखे हैं रामचंद्र जी का, शिव जी का, दुर्गा जी का, सब बने हुए हैं, बहुत अच्छा गवर्नमेंट ने पूरा डेवलप किया। तो ये जो कल्चर हमने वहाँ देखा मॉरिशस में, बहुत अच्छा लगा। एयरपोर्ट पर जब हम पहुँचे थे मॉरिशस, तो सब हिंदी में लिखा हुआ है। <laughs> हमें लगा नहीं वहाँ कि हम भारत में नहीं हैं, वो छोटा भारत है, वो सब हिंदी बोलते हैं। हमने जब वहाँ क्लास शुरू की, हमें कहा गया हिंदी में बोलना है, तो हमने हिंदी में क्लास की। हमने कहा पहले पूछ लें लोगों से, तो हमने पूछा आप में से कितने लोगों को हिंदी आती है? सबको आती है। तो उन्होंने कहा आपको पूछने की ज़रूरत नहीं, हम तो बोलते ही हिंदी है यहाँ पर। तो साधारण भाषा हिंदी है, मार्केट में सब हिंदी बोलते हैं। वैसे उनकी भी भाषा है, उन्होंने एक डेवलप की हुई है, लेकिन हिंदी सबको आती है और सब हिंदी बोलते हैं। फिर जब हमने वहाँ कथा शुरू की, उन्होंने पंडाल बनाया था। हमें तो ये भी बताया कि जो पंडाल बनाया, ग्राउंड था, ग्राउंड पर पंडाल जो बनाया था, वो पंडाल भी गवर्नमेंट ने स्पॉन्सर किया था राम कथा के लिए। हमने कहा बहुत बड़ी बात है, यहाँ तो गवर्नमेंट पैसा लेती है हमसे राम कथा करने के लिए। हाँ।
तो वहाँ पर किया था। तो जो पंडाल बनाया था, पहले दिन कथा शुरू हुई, भर गया पंडाल। सेकेंड डे थर्ड डे उनको खोलना पड़ा पीछे से पूरा और बाहर रोड तक चेयर्स लगानी पड़ी। इतना सुंदर उन लोगों का भाव है। और हमने उनको आते समय कहा, अगर आप लोग रिकॉर्डिंग सुने उसकी, हमने आते समय लास्ट दिन पर उनसे कहा कि हमने कई जगहों पर कथा की है, लेकिन ऐसी कथा हम कहीं नहीं कर पाए क्योंकि इतने सारे लोग, पूरा पंडाल भरा था, एक कुर्सी खाली नहीं थी, लेकिन pin drop silence, pin drop silence था पूरी कथा में। और एक्चुअली हम पिन ड्रॉप मतलब लिटरली पिन ड्रॉप कह रहे हैं कि अगर पिन गिर जाए तो आपको आवाज़ सुनाई दे जाएगी, इतना साइलेंस था, कोई बोल नहीं रहा था, सब ध्यान से। तो हमने उनको कहा कि हमने इतनी जगह कथा की है, क्योंकि जहाँ ज़्यादा लोग होते हैं ना, अभी जैसे यहाँ तो थोड़े से लोग हैं, अब कोई बोल रहा है तो हम उनको बोल देते हैं भाई नहीं करो। अब वहाँ हज़ारों लोग होंगे, आप किस किस को बोलोगे कि भाई कुछ नहीं करो। लोग आपस में बात करते हैं, कोई कुछ करता है, कोई कुछ, पीछे कोई आवाज़ आती है, बिल्कुल आवाज़ नहीं। तो इतना अच्छा कल्चर जब हमने देखा, हमें लगा कि भारत, इसलिए हम आपको बता रहे हैं <laughs> हमें लगा भारत में जाके हमें हर जगह ये बताना चाहिए कि देखिए वे लोग कितने आगे हैं हमसे, कहना चाहिए कल्चर की दृष्टि में। ठीक है, भारत से मॉरिशस बहुत पीछे है। हमने उनको बताया भी कि आपका स्थान, आप लोग क्यों राम कथा में इतनी रुचि है आपको, इसका कारण है। इसका कारण ये था कि जब रामचंद्र जी ने जनस्थान, जब रामचंद्र जी गए थे ना जनस्थान, जब उन्होंने सिद्धाश्रम में विश्वामित्र मुनि के यज्ञ की रक्षा की, तो उसमें दो लोगों को, मारीच और सुबाहु, वहाँ पर आए थे। सुबाहु को मारा था, मार डाला था, और मारीच को एक तीर से 800 मील अंदर समुद्र में फेंका। ये रामायण में वर्णन है। और वो जगह है मॉरिशस, मारीच असौ उसको कहते थे, अब वो मॉरिशस हो गया। और इस, और वैसे भी वो सारा भाग जो पृथ्वी का था वो आ, कुश को दिया गया था। जब रामचंद्र जी जा रहे थे पृथ्वी से लीला समाप्त करके, तो उन्होंने पृथ्वी को दो भाग में बांट दिया, एक लव को दिया, एक कुश को दिया। तो जो अफ्रीका और वो सारा क्षेत्र है वो कुश के अधीन आया था। तो इसीलिए रामायण उनके लिए बहुत प्रिय है, आज भी राम कथा में बहुत रुचि लेते हैं। हमें एक व्यक्ति जो, जिनकी गाड़ी में हम जाया करते थे, तो उनकी गाड़ी में सदैव रामचंद्र जी के भजन चलते रहते थे। तो हमने सोचा शायद क्योंकि हम आए हैं और वो हमें प्रसन्न करने के लिए शायद बजा रहे हैं, तो हमने उनसे पूछा कि ये ऐसे ही बजा रहे हो या रोज़ बजते? बोले नहीं, हम तो यही सुनते रहते हैं। देखा भी कि ऐसा नहीं था कि उस समय बजा रहे हैं। तो ये जो कल्चर आज भी वहाँ है, उसमें एक महत्वपूर्ण चीज़ हमने देखी और वो है कि लोग संतुष्ट हैं वहाँ।
वहाँ हमने हार्डली, हमने तो नहीं देखा, लेकिन लोग बता रहे थे, एक आध देख लिया, भिखारी नहीं देखा कोई। नहीं तो मंदिर हो यहाँ हो तो जनरली भिखारी दिखते हैं बहुत सारे, एक भी नहीं वहाँ पर। लोग बहुत संतुष्ट हैं, जो मिल रहा है, दरवाजे खुले रहते हैं, कोई ऐसी चोरी वोरी वहाँ नहीं होती है, बहुत कम होती होगी। हमने पूछा चोरी नहीं होती है? बोले कभी कभी जैसे कुछ लोगों को ड्रग्स वगैरह की आदत पड़ गई है तो वो लोग कुछ जाकर वो भी उठाएंगे तो कुछ छोटा सौ रुपया दो सौ रुपया उतना ही उठा लेते हैं। बाकी ऐसे कोई बड़ी चोरी घर में डकैती हो गई, किसी को मार दिया, बोले बिल्कुल ऐसा नहीं सुना मॉरिशस में। इतने संतुष्ट लोग हैं और सब भगवान के मंदिर जाना ये सब करते हैं। तो हम सोच रहे थे कि कितना हम लोग, जो लोग भारत से वहाँ जाकर इस कल्चर को फॉलो कर सकते हैं, वो अपने को भारतीय ही कहते हैं, बोले हम तो भारत से ही आए हैं, तो वो फॉलो कर रहे हैं, लेकिन हम लोगों ने उसको छोड़ दिया। और ये जो संतुष्टि की भावना है वो हम लोगों में नहीं रही। धर्म, जितना भी धर्म का पालन जब किया जाता है तो उसमें सबसे महत्वपूर्ण चीज़ हम लोग क्या सीखते हैं? संतुष्टि। भगवान भी भगवत गीता में कहते हैं, जो आपको अपने कर्मों से मिला है उसमें संतुष्ट रहो, सीखो संतुष्टि। तो दो चीज़ें हैं, एंजॉय करना और सेटिस्फाई होना। हम लोग सेटिस्फाई होना चाहते हैं लेकिन एंजॉय करते हैं, मगर Enjoyment Satisfaction नहीं लाता। तो हमारी भूल क्या है, हम सेटिस्फाई होना चाहते हैं लेकिन कर रहे हैं एंजॉयमेंट। हमें सेटिस्फाई होना चाहिए और फिर उसमें एंजॉय करना चाहिए। Satisfaction में जो एंजॉयमेंट है वो इस जगत की चीज़ों में नहीं है। तो ये जो Satisfaction है, संतुष्टि है, ये बहुत ज़रूरी है। नहीं तो बहुत तरह से वैसे धर्म का जो नाश है बहुत ज़्यादा तीव्रता से होता है और हम देख भी नहीं पाते हैं। जैसे इस समय अगर देखा जाए तो भारत में हर रोज़ पैंसठ हज़ार बच्चे जन्म लेते हैं, भारत में हर रोज़। उनमें से केवल ट्वेंटी फाइव थाउजेंड हिंदू और अन्य धर्म के हैं, फोर्टी थाउजेंड मुस्लिम बच्चे जन्म ले रहे हैं। ये, ये इस समय के आंकड़े हैं। तो कर क्या रहे हैं हम लोग? हम सोच रहे बहुत अच्छा चल रहा है, धर्म बहुत अच्छा चल रहा है, मोदी जी आ गए हैं, बड़ा अच्छा फैल रहा है, हिंदू धर्म का पताका फैल रही, कुछ नहीं हो रहा।
क्यों नहीं हो रहा? क्योंकि हमने व्यक्तिगत तौर पर धर्म का पालन करना छोड़ दिया। हम मोदी जी करेंगे धर्म का पालन, मोदी जी बनाएंगे मंदिर, वो करेंगे, हमारे स्तर पर हम धर्म का पालन नहीं करेंगे। हमारे लिए समय नहीं है, हम धर्म को महत्व नहीं देते हैं। देखिए, इस तरह के कार्यक्रम आयोजन करने में कितनी मेहनत जाती, फिर भी लोग बहुत कम आते हैं। अभी यही कोई डिस्को विस्को का प्रोग्राम कर देते तो किसी को बुलाना नहीं पड़ता, लोग तो पूछ पूछ कर आते, भाई हम आ सकते हैं कि नहीं, ऐसा कैसे, हमें भी पास चाहिए। हाँ, तो धर्म को हमने आखिरी स्थान दे दिया है अपने जीवन में, और यही हमारी गलती है, यही हमारी असंतुष्टि का कारण है। Satisfaction इसीलिए नहीं है क्योंकि हमने बाकी चीज़ों को प्रायोरिटी दी है। बहुत सुंदर वर्णन भागवत में बलि महाराज की कथा से आता है। जब वामन देव आए बलि महाराज के पास छोटे से बालक के रूप में, बलि महाराज ने कहा मांगो क्या मांगना है। बलि महाराज ने कहा, वामन देव ने कहा तीन पग भूमि चाहिए। तो बलि महाराज ने कुछ और मांगो, तीन पग में क्या होता है? तो उस समय उन्होंने कहा कि अगर कोई व्यक्ति तीन पग भूमि में संतुष्ट नहीं रह सकता तो सारे पृथ्वी का ऐश्वर्य भी मिल जाए तो वो संतुष्ट नहीं होगा। और यही हमारी स्थिति है। हमें चाहिए कि सब कुछ मिल जाए, हम सोचते बहुत कुछ मिलने से संतुष्टि होगी। संतुष्टि का अर्थ बहुत कुछ इकट्ठा करना नहीं है, संतुष्टि का अर्थ जो है उसमें प्रसन्न रहना है, वो संतुष्टि का सिद्धांत है। लेकिन हम सोचते हैं बहुत ज़्यादा मिले, और इसी कारण से हमारे जीवन में हमेशा हम चिंता में रहते हैं। असंतुष्टि चिंता प्रकट करती है। इसलिए जीवन में प्रयास ये करना चाहिए कि हम धर्म को प्रमुखता दें। और धर्म क्या है? लोग आज सोचने लगे कि धर्म एक ऐसी चीज़ है जो कुछ लोगों को करना चाहिए, हमें तो बिल्कुल धर्म से अलग रहना है। ये फैला दिया गया है पिछले कुछ सालों में धर्मनिरपेक्षता के नाम पर। धर्मनिरपेक्षता का अर्थ ये नहीं होता कि धर्म का पालन ना करें, उसका अर्थ होता है सभी धर्मों को समान आदर दें। लेकिन धर्मनिरपेक्षता के नाम पर यह कह दिया गया है कि अब धर्म का पालन नहीं करना। आप स्कूलों में जाइए, वो कहते हैं हम धर्मनिरपेक्ष हैं, हम धर्म की बातें नहीं करेंगे। कॉलेजेस में हम धर्म की बातें नहीं करेंगे, ऑफिसेस में हम धर्म की बातें नहीं करेंगे। क्या क्या बातें करेंगे? धर्म की बातें नहीं करेंगे। एंजॉय कैसे करना है, भोग कैसे करना है, एक दूसरे को नीचा कैसे दिखाना है, हाँ, क्रोध कैसे करना है, द्वेष कैसे करना है, यही चीज़ें तो बढ़ा रहे हैं ना। कॉलेज में जाकर हम क्या सीख रहे हैं? कंपटीशन।
तो कंपटीशन का अर्थ है मुझे दूसरे को नीचा करना है। ऑफिसेस में जाकर क्या सीख रहे हैं? मुझे हाई पोजीशन चाहिए। श्रील प्रभुपाद एक बार किसी व्यक्ति से मिलने गए, बहुत बड़े व्यक्ति थे, I think Prabhupada interview के लिए गए थे किसी स्टूडियो में। तो जब उनसे मिलने गए व्यक्ति से, वो व्यक्ति बैठे थे, तो उन्होंने प्रभुपाद ने पूछा कि आपके जीवन का लक्ष्य क्या है, क्या चाहते हो जीवन में? तो उन्होंने अपना ड्रॉअर खोला और उसमें से विजिटिंग कार्ड्स के बंडल निकाले अलग। तो कई विजिटिंग कार्ड्स से उनके ऑफिसेस के अलग अलग लोगों के, किसी का डायरेक्टर का इत्यादि वगैरह। तो उन्होंने रखा, उसमें से अपना कार्ड निकाला और सबसे ऊपर रखा। उन्होंने कहा this is the purpose of my life, मेरे जीवन का उद्देश्य ये है कि मैं सबसे टॉप पर होना चाहिए मुझे। और टॉप पर पहुंचने के लिए व्यक्ति कुछ भी करने के लिए तैयार होता है। तो क्योंकि धर्म से दूर चले गए तो आज हमें ये सब चीज़ें महत्वपूर्ण लगने लगी। संतुष्टि नहीं, आनंद नहीं, वो जीवन नहीं जिसके लिए हमें जीवन मिला है। अपना ज्ञान नहीं, हम लोग अपने आप को भूल चुके हैं। कभी हमने सोचा कि हमें अगला जीवन लेना होगा तो हम कहाँ जाएंगे? जब अगले जीवन की बात आती है तो लोग प्रश्न करते, किसने देखा है अगला जीवन? आप तो ऐसी बातें करते हो, अरे इस जीवन में ही सब कुछ है, स्वर्ग नरक इधर ही है। आप लोग प्लीज़ ऊपर बैठ जाइए, चेयर्स हैं, you being uncomfortable, please come. Sorry इतनी देर तकलीफ हुई आपको। आप में से भी कोई और प्लीज़, are you sure? आप आराम से बैठे इसलिए आपको नहीं बोल रहा है, आपको तो आदत है। नहीं, नहीं होती कुछ लोगों को आदत, हमें भी थोड़ी देर बाद पाँव दर्द होने लगते हैं, तो that's okay, कोई ऐसा नहीं है। क्या बोल रहे थे हम?
अपने आप को स्वर्ग नरक।
अगले जन्म में क्या
बहुत अच्छा। हम लोग कभी नहीं सोचते हैं। क्यों नहीं सोचते हैं? क्योंकि मन में डाल दिया गया है कि अगला जन्म होता नहीं है, किसने देखा है, ये सब बकवास है, ये सब कहानियां हैं। क्यों नहीं है? क्योंकि भगवत गीता पढ़ते नहीं हैं। देखिए अर्जुन जब मोह में पड़ा, अर्जुन भी तो यही चीज़ें कह रहा था कि मैं युद्ध नहीं करूंगा इत्यादि। भगवान ने जब ज्ञान देना शुरू किया, सबसे पहले यही बताया, अर्जुन तुम हो कौन? अर्जुन कहता मैं नहीं लड़ूंगा, मैं ये नहीं करूंगा, मैं वो नहीं, तुम हो कौन? तो सबसे पहले पहचान बताई उसकी कि ये आत्मा, ये शरीर बदलता रहता है। आज हम लोग इस शरीर में हैं, हमारे कोई फैमिली है, माता पिता हैं, सबको हम प्रेम करते हैं। अगला जन्म आएगा, न ये माता पिता रहेंगे, न फैमिली रहेगी, फिर कोई और फैमिली होगी, हम उनको प्रेम करेंगे, यही जीवन चलता है। लेकिन जीवन है, किसी ने हमसे प्रश्न किया, क्या प्रमाण है जीवन है, पिछले जीवन था, अभी जीवन है? आप बोलते हो ठीक है, भगवत गीता में लिखा है ठीक है, लेकिन प्रूफ चाहिए हमें। तो प्रूफ ये है कि हम देखते हैं कि कई बार एक ही समय पर दो बच्चे पैदा होते हैं, लेकिन एक बहुत गरीब पैदा होता है, एक बहुत अमीर पैदा होता है, एक बहुत कुरूप पैदा होता है, एक बहुत सुंदर पैदा होता है, एक बहुत आ, ऐसे देश में पैदा होता है जहाँ सारी सुविधा, एक ऐसे देश में वियतनाम वगैरह कहीं में पैदा हो जाता है जहाँ कुछ नहीं है। क्या क्या आधार है? हम कैसे सोच सकते हैं कि एक बच्चा यहाँ ऐसे पैदा हुआ, एक वैसे पैदा हुआ? कोई भी कारण आप सोच लीजिए उस पर लागू नहीं होता। एक ही है कि उसके जो कर्म है उसके अनुसार वो पैदा हो रहा है। बहुत सरल है। भारत में तो पहले एक साधारण सा किसान भी इस बात को जानता था। बारिश नहीं होती तो कहता था भगवान भगवान की कृपा नहीं हुई है। भगवान को मानना तो सबको था, लेकिन अब धीरे धीरे हम मॉडर्नाइजेशन हो गया, आधुनिक हो गए। तो आधुनिक समाज का अर्थ क्या है? आधुनिक समाज का अर्थ होना चाहिए था कि हम भगवान के और निकट जाएं, लेकिन आधुनिक समाज का अर्थ हो गया है कि हम भगवान से दूर चले गए। इसको मॉडर्नाइजेशन माना जाता है कि हम मॉडर्न हैं, हम मंदिर नहीं जाएंगे, हम मॉडर्न हैं, हम भगवान की बात नहीं करेंगे। तो ये मॉडर्नाइजेशन नहीं है। इसीलिए जीवन में कुछ चीज़ों को लाना बहुत ज़रूरी है, जैसे इन सिद्धांतों को समझना कि हमें संतुष्टि चाहिए, मैं एंजॉयमेंट नहीं। संतुष्टि होगी, एंजॉयमेंट अपने आप आएगा। जो व्यक्ति सेटिस्फाई होकर एंजॉय करता है वो एंजॉयमेंट बहुत अच्छा है, क्योंकि वो सेटिस्फाइड है, इसीलिए हर चीज़ में एंजॉय कर रहा है। लेकिन जो सेटिस्फाइड नहीं है वो एंजॉयमेंट नहीं कर रहा है, वो केवल और और चीज़ मांग रहा है। जैसे मान लीजिए कि पैसा कमा रहे हैं, तो पैसा कमाने में अब उसको पैसा मिल गया, तो जो मिला है वो उसमें संतुष्ट नहीं है, तो उसकी चिंता क्या है, और चाहिए मुझे, फिर वो मिल गया और चाहिए मुझे। जैसे वो कहते हैं ना क्लब 99 का मेंबर बनाना, कि एक बार राजा था, राजा उठा, बाहर आया, खिड़की के बाहर आया घर, तो देखा एक, एक नौकर खिड़की साफ कर रहा है और गाना गा रहा है बड़े प्रसन्नता से। राजा ने मंत्री को बुलाया, मंत्री को कहा ये मेरा नौकर होकर ये इतना संतुष्ट है, इतना आराम से मज़े में है, मैं राजा हूँ, मैं सुबह उठते मुझे चिंता शुरू हो जाती है क्या करना है क्या नहीं है, तो ऐसा कैसे है, ऐसा तो मुझे ठीक नहीं लग रहा। मंत्री ने कहा चिंता मत करिए, इसको अभी क्लब 99 का मेंबर बना देते हैं। राजा ने कहा क्लब 99 क्या है? मंत्री ने कहा बताएंगे आपको। तो रात के समय मंत्री एक झोली में 99 सोने के सिक्के उस नौकर के घर के बाहर रख कर आ गया।
नौकर सुबह उठा, बाहर आया, उसने खोला, अरे पोटली पड़ी दिखाया, वो सोने के सिक्के, जल्दी से अंदर लेकर गया, गिने उसने, 97, 98, 99, नहीं नहीं गड़बड़ होगी, अगर कोई सोने के सिक्के रखेगा तो 100 रखेगा, 99 क्यों रखेगा? उसने फिर से गिने, फिर से 99, लड़के को बुलाया, गिनो उसको 99, पत्नी को बोला गिनो 99। अब वो बेचारा दुखी हो गया। उसने कहा मेरा एक सोने का सिक्का कहीं खो गया मेरा, हाँ अभी तो 99 भी उसके लिए नहीं थे, अब मेरा एक सोने का सिक्का, अब मुझे बड़ी मेहनत करनी पड़ेगी उस सोने के सिक्के को पूरा करने के लिए। तो अगले दिन जब राजा उठे, राजा ने देखा तो नौकर वही और एकदम बस दुखी है। अरे राजा ने देखा इसका क्या हो गया, गाना वाना कहाँ सब गायब हो गया। तो राजा ने मंत्री को बुलाया, क्या किया तुमने? बोले कुछ नहीं, क्लब 99 का मेंबर बना दिया, अब ये जीवन भर ऐसा ही रहेगा। <laughs> वो एक, एक सोने के सिक्के के लिए। हमारा प्रॉब्लम यही है, जैसे कहते हैं ना कि भगवान जब एक दरवाज़ा बंद करते हैं तो दूसरा खोल देते हैं। हमारी तकलीफ़ है, हम बंद दरवाजे की ओर देखते रहते हैं, हम खुले दरवाजे की ओर नहीं देखते। इसीलिए जीवन में जीवन को अलग दृष्टि से देखने का प्रयास करना है। एक स्विस अमेरिकन साइकेट्रिस्ट थी एलिजाबेथ कुबलर रॉस, तो उन्होंने बहुत सारे उन्होंने बुक्स लिखे हैं, उनका एक मॉडल है पूरा, कुबलर रॉस मॉडल, ग्रीफ पर, दुख पर, दुख की क्या स्टेजेस होती हैं, 5 स्टेजेस उन्होंने दिए, ऐसे बहुत सारे उन्होंने लिखे हैं। सो उन, वो लिखती हैं, उन्होंने लिखा, I have told my children, मैंने अपने बच्चों से कहा है कि जब मेरी मृत्यु हो तो बलून्स रिलीज़ करना, मीन्स सेलिब्रेट करना। बलून रिलीज़ कब किए जाते हैं? जब सेलिब्रेट करना। So I have told my children to release balloons when I die, because वो लिखती हैं for me death is graduation. So death is not something end, like हम लोग कहते हैं ना जैसे डेथ मतलब एंड, ख़त्म हो गया सब कुछ, full stop. She says for me death is a graduation. So देखिए, पॉसिबली उनको भगवत गीता का ज्ञान नहीं था, पॉसिबली, या शास्त्र इत्यादि का ज्ञान नहीं था, लेकिन आत्मा के रूप में उनकी इच्छा जरूर थी कि मृत्यु के बाद it's a graduation, I go to a higher destination. Graduation किसे कहते हैं? आप एक छोड़कर दूसरे में जाते हो, क्रॉस करते हो या बड़ा कुछ स्थिति में जाते हो। तो ये हमारे लिए महत्वपूर्ण चीज़ है समझना कि डेथ हमें अन्य स्थान पर ले जाएगी, लेकिन ग्रेजुएशन होगी या डिमोशन, ये हमारे ऊपर है।
हम जैसे कार्य करेंगे। सो इसलिए भक्ति या धर्म को पालन करना बहुत आवश्यक है, क्योंकि भक्ति हिस्सा है। ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो हम कुछ पाने के लिए करते हैं कि कुछ चाहिए तो चलो मंदिर चले जाओ, तकलीफ आई घर में बीमार हो गया तो मंदिर चले जाओ। भक्ति ऐसे नहीं है, इट इज़ पार्ट, ये तो करना ही है, जीवन है ये, और जब तक करते रहेंगे तब तक हम संतुष्ट रहेंगे। तो इसीलिए अपने धर्म को हमें त्यागना नहीं चाहिए, अपने कर्तव्यों को हमें त्यागना नहीं चाहिए। संतुष्टि तभी आ सकती है जब हम जीवन में इन चीज़ों से जो हमें दूर ले जा रही हैं भगवान से, जैसे हम क्रोध करते हैं, द्वेष करते हैं, बहुत कुछ चीज़ें हैं, हमें अप्रिशिएट करना छोड़ दिया लोगों को, ये तो कहीं कहीं की बात हो गई। आप लोग सोचिए कब आपने लास्ट किसी को अप्रिशिएट किया था, और किया भी होगा तो कुछ पाने के लिए। हाँ, जैसे आप you know husband wife को अप्रिशिएट कर देते हैं क्योंकि पता है घर में शांति रहे तो कर देते हैं, बाकी कोई इच्छा नहीं रहे, सॉरी कोई बोलेगा सीक्रेट्स क्यों आउट कर रहे हैं सब यहाँ पर। अब जेन्युइनली हमने कब अप्रिशिएट किया लोगों को? देखिए छोटी छोटी बातें भूल गए, और यही सब चीज़ धर्म हमें सिखलाता है। ये मत सोचिए कि धर्म हमें सिखलाएगा कि आपको सारा हिमालय चला जाना है, आपको सब कुछ छोड़ देना है। धर्म ये चीज़ें सिखलाता है कि जीवन में कैसे रहना है, क्यों हमें सबको अप्रिशिएट करना है, ये धर्म सिखलाता है। और हम अप्रिशिएट कैसे कर सकते हैं, हर एक व्यक्ति को कैसे अप्रिशिएट करें, होता नहीं है। जो व्यक्ति हमें कुछ दे रहा है या उसको तो हम अप्रिशिएट कर लेंगे, या जिससे हमें कुछ मिल रहा है, लेकिन ऐसा व्यक्ति जिसका आपसे कोई संबंध नहीं है, आप क्यों अप्रिशिएट करोगे उसे? लेकिन जब हम धर्म का पालन करते हैं तो धर्म क्या सिखलाता है? धर्म सिखलाता है कि हम सब आत्मा हैं, हम सब एक ही भगवान की संतानें हैं। जब ये ज्ञान होता है तो बहुत सारे जो धर्म हैं उनमें झगड़ा नहीं होता। देखिए दुनिया में इतने धर्म क्यों हो गए? अगर भगवान एक है तो धर्म भी एक होना चाहिए था। धर्म इसलिए हुए क्योंकि अलग-अलग समय पर लोगों को ज्ञान, वही ज्ञान अलग-अलग तरीके से दिया जाता है। ज्ञान वही है लेकिन अलग-अलग तरीके से देना है। ये जो अप्रिशिएट करने की भावना है, ये हमें धर्म सिखलाता है कि सभी संतानें हैं, क्यों द्वेष करना।
जब विभीषण से रामचंद्र जी ने कहा रावण का वध कर दिया और कहा जाओ उसका अंतिम संस्कार करो, विभीषण ने मना कर दिया। विभीषण ने कहा हम नहीं करेंगे। क्यों नहीं करो? अरे कितना विरोधी था, आपके प्रति कितना अपराध किया इसने, आपकी पत्नी का हरण कर लिया, ऐसे व्यक्ति का हम अंतिम संस्कार नहीं करेंगे। भगवान ने विभीषण से कहा कि द्वेष कब तक, अब तो व्यक्ति नहीं रहा, तो द्वेष कैसे, इसलिए जाओ और करो। तो फिर विभीषण ने किया। तो ये चीज़ें हैं, हमें जाननी चाहिए कि हम जीवन भर इन चीज़ों को अगर बनाए रखेंगे, क्रोध करना, द्वेष करना, घृणा करना, तो कब प्रेम करना सीखेंगे और कब ये जानेंगे। तो इसलिए सही दृष्टि में धर्म क्यों सिखलाता है, हम ये कह रहे थे बातें, क्योंकि धर्म सिखलाता है कैसे हम सबसे प्रेम करें। प्रेम करने का अर्थ ये नहीं है कि हम नीचे झुक कर रहें, ये भी एक बात है। प्रेम करने का अर्थ धर्म, अगर यही बात होती तो भगवान अर्जुन को कहते कि युद्ध मत करो, मारो मत, कर्तव्य मत करो। तो लोगों ने गलत मान लिया है कि ज़्यादा धर्म का पालन करेंगे तो आदमी कमज़ोर बन जाएगा। बिल्कुल नहीं, अर्जुन कमज़ोर बन रहा था, भगवान ने धर्म सिखलाकर उसको मजबूत बनाया। तो कैसे कह सकते हैं कि धर्म हमें कमज़ोर करता है? धर्म की गलत समझ कमज़ोर करती है। धर्म की सही समझ हमारे अंदर वो बल लाती है जिससे हम एक दूसरे से प्रेम करना सीखते हैं, एक दूसरे को सही दृष्टि में देखने का प्रयास करते हैं, सच्ची भावनाएं या सच्चे गुण अपने अंदर लाते हैं। जैसे हमारे अंदर आज क्या है, देखा जाए तो क्रोध करना बड़ा कॉमन है। आदमी गुस्सा तो इतनी जल्दी आता है कि पूछिए मत, राइट? शायद आप लोगों को नहीं आता होगा क्योंकि आप लोगों के चेहरे देखकर जैसे हमने कहा क्रोध करना, आपने कहा हम लोग कोई नहीं क्रोध करते, ये क्यों बात कर रहे हो आप? शायद होता होगा ऐसा, राइट? आप लोग सब इतने शांत दिख रहे हो कि लगता है कि कभी क्रोध किया ही नहीं लाइफ में। हम ये भी जानते हैं कि आप लोग अंदर से हंस रहे हो कि प्रभु जी आपको क्या पता अभी आने के पहले ही क्रोध कर कर आए हैं, राइट? सो क्रोध क्यों आ जाता है और एंगर को कंट्रोल करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? अगर हम धर्म की ओर जाते हैं तो ये बातें सीखने सीखने मिलती हैं। तो ये मत सोचिए कि धर्म हमें केवल अगरबत्ती लेकर हाथ घुमाने के लिए बताता है, वो तो एक हिस्सा है धर्म का, लेकिन हमें सिखलाता है कि क्रोध से किसका नुकसान है और क्रोध को कैसे वश में करना चाहिए। या द्वेष होता है किसी के प्रति, एनवी आजकल हर एक में है, शायद ही कोई होगा जिसमें नहीं, स्वीकार करे या ना करे, लेकिन एनवी है अंदर। जरा सा किसी का देख लेता रहे उसको ऐसा मिल गया। हम लोग तो किसी को भी देख लेते हैं, मोदी जी इलेक्शन जीत जाएं तो हमें एनवी हो जाता है, हम नहीं जीते, लड़े नहीं है वो अलग बात है इलेक्शन।
सो एनवी किसी ना किसी रूप में आता है। क्रोध भी दरअसल एनवी का एक रूप है, क्योंकि हृदय में एनवी है तो क्रोध हो जाता है, या फिर अपने आप को श्रेष्ठ साबित करने की भावना है क्रोध, मैंने कहा ये नहीं हुआ, क्रोध हो गया। तो क्रोध को कैसे कंट्रोल करना चाहिए? क्रोध को कंट्रोल करने का बहुत सरल उपाय है। सबसे पहले हमें अपने मन को शांत करना है, क्योंकि क्रोध कहाँ से होता है? मन से, हाथों से नहीं होता, वो तो हाथों पे बाद में आता है, लेकिन होता तो मन में है ना। हम प्रसन्नता कहाँ होती है, हम खुश कहाँ महसूस करते हैं? क्या कोई कहता है आज मेरा हाथ बहुत खुश है, मेरे पैर बहुत खुश हैं आज? नहीं, मन में खुशी होती है ना। तो मन को वश में करना सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और ये एक कला है, आर्ट है, जो केवल आध्यात्मिकता या धर्म सिखला सकता है। आपको बहुत सारे कोर्सेस मिल जाएंगे, आप नेट पर सर्च कर लीजिए, कहीं चले जाइए, माइंड कंट्रोल के हज़ारों कोर्सेस मिल जाएंगे। और आप प्रयास भी कर लीजिए, अच्छा लगेगा थोड़ा समय, लेकिन कोई लाभ नहीं होगा। वही अगर हम लोग माइंड कंट्रोल धर्म के आधार पर, अर्जुन के आधार पर, भगवद गीता के आधार पर सीखें तो समय लगता है, लेकिन वो माइंड कंट्रोल होता है। तो माइंड कंट्रोल जिससे एंगर, एनवी, लस्ट, ये सारी चीज़ें कंट्रोल होती हैं, इल्यूजन, और बहुत ज़रूरी है। देखिए, हमें ये जानना चाहिए, ठीक है धर्म करे ना करे, कम से कम अच्छा जीवन जिए, और अच्छा जीवन जीने के लिए मन को नियंत्रण करना आवश्यक है। और मन नियंत्रण हो जाता है जब हम मंत्र का जाप करते हैं। मंत्र का जाप मतलब ही है, मंत्र मतलब मनः त्रायते इति मंत्र। इसीलिए हम लोग रोज, जैसे देखिए हम लोग कई तरह के लोगों से रोज मिलते हैं, कई जगहों पर जाते हैं, हर जगह पर आपको अलग-अलग लोग मिलते हैं, एक जैसे लोग तो नहीं मिलते हैं। अभी हम थोड़े समय पहले अफ्रीका में थे, बोत्सवाना एक शहर, आपने सुना देश बोत्सवाना? किसी ने सुना नहीं? सुना है ना? डायमंड्स में नंबर वन है आजकल, सारे डायमंड्स वहाँ से आते हैं। अभी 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 मिला है उनको कुछ साल पहले, कुछ बीस तीस साल पहले एक्सीडेंटली उनको डायमंड मिल गए, अभी एकदम अचानक देश अमीर हो गया। सो वहाँ लोग अलग हैं। फिर मॉरिशस में आए, वहाँ थोड़े लोग अलग हैं। फिर अभी हम थोड़े समय बाद अभी सोलह तारीख को कहीं जाएंगे, लंदन जा रहे हैं, वहाँ लोग अलग हैं। तो अलग-अलग जगह पर अलग-अलग लोगों से मिलते हैं, लोगों के अलग-अलग माइंडसेट होते हैं, अलग प्रश्न होते हैं, लेकिन उन सबको उत्तर देने के लिए हमें कम से कम अपना मन कंट्रोल में रखना पड़ता है ना। नहीं तो कोई कुछ कहता है, कोई दूसरा कुछ कहता है। तो हमारे लिए हम लोग रोज़ प्रयास करते हैं अपने मन को वश में करने के लिए। दो घंटे हम लोग देते हैं।
जिसमें हम भगवान के नाम का जप करते हैं पूरे ध्यान से, उसको फोकस करने का प्रयास करते हैं, क्योंकि मन का स्वभाव क्या है, भागना इधर उधर, और मंत्र करने का अर्थ क्या है, उसको एक जगह लाना। तो जब ये अभ्यास हो जाता है तब फिर आप किसी भी स्थिति में हो बड़ी आसानी से इस चीज़ों को कंट्रोल कर सकते हैं। ये क्रोध आना, ये द्वेष करना, ये सब मतलब हम रूट पर काम करें तो बाकी चीज़ें अपने आप आएंगी। हम एक एक चीज़ पे काम करें, ओके एंगर कैसे कंट्रोल करें, लस्ट कैसे कंट्रोल करें, आ, बाकी चीज़ होगा नहीं। इसीलिए कंट्रोल करना है तो रूट पर जाइए। सो माइंड कंट्रोल बहुत आवश्यक है। कैसे होता है? सबसे पहले मंत्र से। दूसरा, जो चीज़ें हम देखते हैं, जो सुनते हैं, वो भी बहुत प्रभाव करती हैं। आप सोचिए कि आप हर रोज़ एक डिटेक्टिव मूवी देखिए, हर रोज़ देखिएगा मत, मैं ऐसे कल्पना कीजिए, रोज़ एक डिटेक्टिव मूवी देख रहे हैं, पंद्रह दिन बाद आप घर में ही कुछ ढूंढने लगोगे, कबर्ड के पीछे कुछ छुपा के तो नहीं रखा, यहाँ कैमरा लग, अपने ही घर में <laughs> होगा कि नहीं होगा? और फिर कोई आकर कुछ कहेगा, आप सोचोगे ऐसा क्यों कह रहा है। कोई सिंपल चीज़ आकर कहेगा, मान लो किसी ने आपके घर में पड़ोसी ने आकर कह दिया कि लग रहा है कि आपका आपका टैप खराब है, आप कुछ और सोचोगे ये ऐसा क्यों कह रहा है। तो सिंपल चीज़ है, क्यों वो प्रभाव हो गया। पंद्रह दिन वो ट्राई करके देख लीजिए आप लोग, पूरे पंद्रह दिन कुछ मत कीजिए, केवल डिटेक्टिव मूवीज़ देखिए, आप खुद डिटेक्टिव लेंस लेकर शुरू हो जाओगे सर। या हॉरर मूवीज़ देख लीजिए पंद्रह दिन, आपको अपने ही बेडरूम में घुसने में डर लगने लगेगा, है कि नहीं है? तो जो चीज़ें आप देखते हो उसका बहुत प्रभाव पड़ता है। और हम लोग क्या देख रहे हैं आजकल, ये जो मीडिया है ये क्या प्रेजेंट कर रहा है? कुछ नहीं। ये सब एक तो एक तो धोखा, और ऊपर से ऐसी चीज़ें जो केवल लस्ट प्रवोकिंग चीज़ें हैं। पूरा मीडिया वही है। इतना हम तो क्या वातावरण खराब हो चुका है। हम कई बार इसको उदाहरण देते हैं। कई साल पहले हमने देखा था, एक सीमेंट का ऐड है और वो सीमेंट का बैग है उसमें, और साइड में एक सुंदर लड़की खड़ी हुई है। क्या कनेक्शन है? कोई कनेक्शन नहीं। ऐड का पर्पस क्या है? पहले सुंदर लड़की को देखो, फिर वो याद रखो। देखिए हमें भी याद है ना आज तक, कई साल पहले देखा था हमने। बस वही उनका पर्पस है कि जब आप बैग लेने जाओ सीमेंट का तो याद रखना कि हाँ वो वाला लेना है। मतलब पूरा जो सोशल मीडिया शूर्पणखा की तरह है। शूर्पणखा ने क्या किया था? सुंदर रूप लेकर आई थी शूर्पणखा भगवान के पास। थी कौन? राक्षसी। इच्छा क्या थी? मारना, सीता देवी को ख़त्म करने की इच्छा थी। तो इस तरह ये जो हम लोग देख रहे हैं ये केवल शूर्पणखा है, हमें सत्यता से दूर ले जा रहे हैं। केवल लस्ट की बात नहीं है, वो तो करते ही हैं, और भी चीज़ें। हम हम लोग जब छोटे थे तो हम बम्बई में रहते थे, तो बम्बई में हम लोगों को शूटिंग देखने का बड़ा शौक था बचपन में, बच्चे थे तो स्कूल में बड़ा शौक था कि शूटिंग हो रही है, शूटिंग हो रही है। तो क्या क्या शूटिंग में, शूटिंग देखने के बाद, कुछ शूटिंग देखने के बाद इच्छा ही नहीं हुई फिर शूटिंग देखने की। इतना धोखा होता है। वो साबुन का ऐड है, वो लगा रहे साबुन, उसमें से झाग ही नहीं आ रहा, तो लाकर वो सर्फ लेकर आए, उसमें से झाग निकाल कर उसको दिखा रहे हैं, कैमरे में बहुत अच्छा झाग आ गया। मतलब सारा के सारा इंडस्ट्री लाइक that. तो इस तरह से ये जो वातावरण बना है, तो पहली चीज़ हमने कहा मंत्र, और दूसरी चीज़ मन को जो प्रभावित करती है, हम जो चीज़ें देख रहे हैं। इसलिए कम से कम हमें, हम आंखें तो बंद नहीं कर सकते सड़क पर चलते हुए, तो कम से कम हमें थोड़ा समय भगवत गीता या अन्य चीज़ों को देखने पढ़ने में देना चाहिए, ताकि कम से कम सही जगह पर भी हमारा मन लगे। और फिर हमारा जो खाना होता है वो बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि वो हमारे मन को बहुत डिस्टर्ब करता है। आप रोज़ स्पाइसी फूड खाइए, हैवी स्पाइसी, देखिए कैसे मन एजिटेट होता है। और वही आप बिल्कुल, अभी और एक बात हमने मॉरिशस की देखी, बड़ी आश्चर्यजनक, खाने की बात आई तो ये है, वहाँ सारे लोग बड़ा सिंपल फूड खाते हैं। उनका फीस्ट, एक किसी के घर में गए, उन्होंने हमारे लिए फीस्ट बनाया, और वो भी हमें लग रहा था क्या है कि खाली बॉइल्ड सब्जियां लग रही थी हमें सारी, इतना सिंपल वो लोग खाते हैं। और नमक तो बहुत हमें मंगाना पड़ता था कि नमक डालो इसमें, हर जगह, ऐसे नहीं कि किसी जगह कोई हो। तो अब लास्ट में हमने पूछ ही लिया कि सब लोग यही खाते हैं क्या ऐसे, तो वो लोग कह रहे थे इसमें क्या गलती, हमने कहा कि नहीं कोई गलती तो नहीं, पूछ रहे हैं केवल। तो बड़ा सिंपल भोजन लेते हैं। सो एनीवे, जिस प्रकार का भोजन लेते हो उस प्रकार के, जैसा अन्न वैसा मन। तो जब भी हम भोजन लेते हैं उसमें कोई ना कोई कर्म होता है। हाँ, कर्म मतलब किसी व्यक्ति ने कुछ गलत काम किया, उसका पैसा आया, उसका कर्म आया, फिर उसके भोजन, उसका हमने भोजन स्वीकार किया। तो इसीलिए कर्म हटाने के लिए भोजन को भगवान को अर्पण करना चाहिए, बहुत ज़रूरी है। तो मन को वश में करना है तो तीन चीज़ें ही ज़रूरी याद रखिए। पहला है मंत्र का जाप, दूसरा है भगवत गीता का पठन या भागवत रामायण महाभारत का पठन, और तीसरा है भोजन को बिना भगवान को अर्पण किए स्वीकार मत कीजिए, जो भी उसमें कर्म निकल जाएगा। तो इन तीन चीज़ों को हमें निश्चित करना चाहिए, तब हम आध्यात्मिकता की ओर बढ़ सकते हैं, संतुष्टि की ओर बढ़ सकते हैं, और जीवन में ये समझ सकते हैं कि सबसे महत्वपूर्ण है संतुष्टि, एंजॉय करना नहीं। जब सेटिस्फाइड हो गए तब फिर और क्या चाहिए लाइफ में, हाँ, तब फिर हम भगवान की ओर तो ही जाएंगे ना। सो इसीलिए ये जो भक्ति है, जो धर्म है, जिसको हमने दूर कर दिया है अपने से, और मॉडर्नाइजेशन के नाम पर, आधुनिकता के नाम पर, अब सच्चे मॉडर्नाइजेशन को लाना चाहिए, भगवान के निकट रहना चाहिए। Hare Krishna Hare Krishna कृष्ण कृष्णा हरे हरे।